Good morning childrens. Today I am going to teach you chapter 21 आओ पौधा लगाएँ। दीपू बहुत नटखट है, वह नित नए प्रश्न पूछता रहता है। दीपू बहुत नटखट है, वह डेली नए नए क्वेश्चंस पूछता है। रामू उनका माली है। एक दिन सुबह वह अपने बगीचे में गया, वहाँ रामू काका खुरपी से कुछ कर रहे थे। एक दिन वो सुबह अपने बगीचे में गया और वहाँ पर रामू काका खुरपी से कुछ कर रहे थे। पिक्चर में भी दिखाई दे रहा है। वह जाकर उनसे बातें करने लगा। दीपू ने कहा, रामू काका, आप ज़मीन क्यों खोद रहे हैं? रामू ने कहा, बेटा, हमें गुलाब के पौधे लगाने हैं, इसके लिए मैं क्यारी तैयार कर रहा हूँ। क्यारी किसे कहते हैं? जो हमारे बाग होते हैं उनको हम कई पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं, उसको हम क्या कहते हैं? क्यारी। दीपू, पौधे तो वैसे भी लगाए जा सकते हैं। दीपू ने कहा, पौधे तो वैसे भी लगाए जा सकते हैं, इसमें ज़मीन खोदने की क्या आवश्यकता है? इसमें ज़मीन खोदने की क्या ज़रूरत है? रामू ने कहा, दीपू बेटा, हमें बीज बोने या कोई पौधा लगाने से पहले ज़मीन को तैयार करना पड़ता है। जब भी हम कोई पौधा लगाते हैं या ज़मीन बीज बोते हैं तो हमें पहले अपने ज़मीन को तैयार करना पड़ता है। दीपू ने कहा, ज़मीन कैसे तैयार होती है काका? रामू ने कहा, ज़मीन को तैयार करने के लिए हम उसे अच्छी प्रकार साफ़ कर लेते हैं। पहले हम उसको साफ़ कर लेते हैं। बड़े बड़े खेतों में हल या ट्रैक्टर से जुताई की जाती है। जो बड़े बड़े खेत होते हैं उनमें वहाँ पर हल या ट्रैक्टर से जुताई की जाती है। छोटी क्यारियों को खुरपी या फावड़े से खोदा जाता है। जुताई करने या खोदने से मिट्टी भुरभुरी हो जाती है। जब हम लोग जुताई करते हैं तो जो मिट्टी है वो भुरभुरी हो जाती है, मतलब जिस उसके कण अलग अलग हो जाते हैं। इसमें गोबर की खाद मिलाई जाती है। इस प्रकार हम ज़मीन को तैयार करते हैं। दीपू ने कहा, काका, आप पौधों को रोज़ पानी क्यों देते हैं? रामू ने कहा, हमारी तरह पौधों को भी भोजन की आवश्यकता पड़ती है। जैसे हम लोगों को भोजन की आवश्यकता है खाने की, उसी तरह पौधों को भी भोजन की आवश्यकता है। पौधे अपना भोजन भूमि से प्राप्त करते हैं। पौधे जड़ों द्वारा पानी पीते लेते हैं। पौधे जो है वो जड़ों के द्वारा पानी लेते हैं, तब यह भोजन के रूप में पौधों में चला जाता है। बिना पानी के भोजन जड़ों तक नहीं पहुंच पाता और ये सूखने लगते हैं।